पीच मुख्य मंत्री योगी आदतनात आयोध्या पहुंचे हैं, आप कुसी दी तस्वीरी आयोध्या से दिखाते हैं, CM योगी आयोध्या पहुंचे हैं, वो योध्या दौरे पर हैं, यहां उन्होंने हनुमान गड़ी के दर्शन किये, राम डला के दर्शन किये, और अब वो फिलाल आप देख रहे हैं कि मंदिर प्रांगण से बाहर की ओर निकल रहे हैं, मुखे मंत्री योगी आदतनाथ आज आयोध्या में है, हनुमान गड़ी के दर्शन, उसके बाद राम लला के दर्शन उन्होंने की, उनकी पूजा अर्चना की और अब आयोध्या में व्यवस्था के तहट सुलब दर्शन करवाए जाएं, इसकी व्यवस्था सुनिश्चित की जा रही है, कोई दिक्कत लोगों को ना आए, सबको दर्शन हो, किस व्यवस्था के तहट हो, उस पर खुद नजर रख रहे हैं सीम योगी, तो राम लला के दर्शन के बाद अब सीम योगी निरिक्षन कर रहे हैं, और आम लोग वहाँ पर लाइन लगा कर, रोज की ही तरह, दर्शन के अभिलाशी राम लला के, बारी बारी से सभी को दर्शन कराया जा रहा है, और ये दर्शन सुलबता और सुरक्षित तरीके से हो, ये सुनिश्चित कर रही है यूप रहे हैं, हनुमान गड़ी में उन्होंने पूजा अर्चना की, उसके बाद राम लला के दर्शन किये, और उसके बाद फिर अव्यवस्ताओं का विकासकारियों का जाइजा ले रहे हैं मुख्यमंत्री यूगी आदितनाथ। खास कारिकरम खुर आयोध्या में एक परवरी को रहेगी, इसको लेकर जो राजिवार अथिति आएंगे, उनके स्वावत की क्या ट्यारी है, उनको दर्शन कहां कराए जियागा, किसके तरुमारक से उनको अंदर लाए जयागा, कहां उनके रुकने की विवस्ताइं तमाम विश्यों प पहुचाता ऐसे में याक्रियों को किती बेहतर सुग्दा दी जा सके, सुग्दा जनक धन से रामलला के दर्शन के से दालू आए और उनको वापस बेजा जाए, इसके अलावा जिले के वरिश्दकारी यहां पर मौजूद है, सुरच्छा के संबंदि सभी, पुलिस के दस दालू को भी कम से कम अशुग्दा हो, उनको भी दर्शन मिलता रहा है, इन तमाम विश्दकार लेकर बैठर की जा रही है, पांच लाख लोगों ने रामलला के दर्वार में हाजी लगाए तो खुद मुख्यमंतरी योदी आदितनात अपार, रामला भक्तों के जनसलाप क देखते हुगे अध्या कायम कर गएते, उन्होंने वरिष तकालियों को यहीं रुकने का निजदेश दिया था और जिसके बाद स्थीती को नियंतरा लेकर दिया गया था, तो ऐसी स्थीती दुबारा ना हो, कहीं कोई ऐसा अश्मान स्थीती ना बने कि जिस्ते की सद्दा से लोग लगातार आही रहे हैं, और इसमें अब आस्ता इस्था ट्रेने भी आना सुरू कर दी हैं, तो जो मेहमान आ रहे हैं, उनको सुग्दाब जरक दर्शन मिले, वी वी आईपी का मुमेंट कैसे हो, राज जिवार जो अधिर मंतरी और उनकी कैने का रही है, उनको कैस साथ साथ, राम भक्तों को भी सुग्दाब जर्शन मिले, सुरच्चित जर्शन से राम लला के आशिरवात को आने वाले दूर दराशे राम भक्त उनका दर्शन कर सकें, ये प्राट मिस्ता रहेगी जी, बिलकुल बिलकुल और इसी को सुनशित करने के लिए मुक्य मंतरी की खुद विवस्ताओं का निरिक्षन कर रहे है, इस बीच निमिश को याकड़ा है क्या, 22 तारिक के बाद से अब तक कितने लोग राम लला के दर्शन कर चुके हैं, और ये उच्सा हर दिन किस तरह बढ़ता जा रहा है? अब तक राम लला का रहा है, तो इस बज़ा से जगा जगा नाके बंदी की की लोगों को डैविड किया गया, तो 81,000 लोगों ने 25 जन्वरी को दर्शन किया, लेकिन 26 जन्वरी गरतन तर दिवस के मोके पर ये संख्या 3,25,000 हो गई और 27 को पॉने 2,00, यानि 27 जन्वरी को पॉने 2,00, लोगों ने राम लला का दर्शन किया, और कल यानि 28 जन्वरी को लगभग 2,25,000 सरकारी आकड़ा है, तो इस तरीके से ये कहा जा सकता है कि पिछले एक 6 दिन में लगभग 15,00, लोगों ने अब तक राम लला का दर्शन कर लिया, और लगातार जो राम भगों क राम भगतायोद्या पहुंच रहा है, और दर्शन पूजन का ये दौर अभी कोशे दिन इसी तरीके चले गए, ये माना जा रहा है, तो लोगों से अपील भी की गई थी, कि लोग ना आए, लेकिन भग मंदर में विराजमान होने के बाद राम लला के स्वरूप का इस राम भगतायोद्या पहुंच रहे हैं, उन सभी को दर्शन हो, कोई खास समय या रॉस्टर भी जारी किया गया है निमिशिस के लिए, या ये हर दिन लोगों की संक्या के हिसाब से बदलता है, कि कब-कब पट खुले रहेंगे, दर्शन होंगे, और कब बंध होंगे? पंदरा पंदरा मिलेट के लिए पठ आएगा, पठ यानि के पढ़ना भगवान के, दर्शन उसमें भी नहीं बंद होगा, तो अनवरत जो दर्शन मिलना सुरू हो गया, उससे लोगों में रहा ठुई, लोगों को लाइन में प्रतिछा नहीं करने पढ़ रही है, और लग अनवरत राम बकतों के लिए राम लला, बिलकुल और लोग भी पूरे उत्सार उल्लास के साथ लाइनों में लगते हो, और राम लला की एक जलक और दर्शन पाने के लिए लालियत दिखाई देते हैं, और उस विवस्ता को सुनिश्चित खुद कर रहे हैं उत्तर प्रद